इतने कम समय में ये दिया बन जाएगा मैंने सोचा नहीं था, और इतना कम बजट में ये बनेगा ये भी नहीं सोचा था। तो ये पूरी वीडियो आप लोग देखेंगे तभी मालूम चलेगा कि इसमें कितना कॉस्ट लगा है। सारी चीज़ें आप लोग खुद से ही प्लस कर सकते हैं। और एक दूसरा दिया जो बताने वाली हूँ वो दिया आपने दिवाली के दिन जलाया तो वो पूरी रात जलने वाला है। इस तरीके से मैं बताने वाली हूँ, ऐसी टेक्निक भी लगाने वाली हूँ। तो चलिए देखते हैं किस तरीके से इसे बनाना है। तो सबसे पहले मैं यहाँ दो कांच की कटोरी का यूज़ किया है। आप चाहें तो दिए का भी यूज़ कर सकते हैं या अपने घर में कोई भी ऐसे सिमिलर चीज़ें देख के यूज़ कर सकते हैं। वो भी पॉसिबल नहीं है तो एल्युमिनियम फॉइल का कुछ इस तरीके से शेप बना सकते हैं और उसे इस तरीके से पतली पॉलिथीन से रैप कर देंगे। मैंने यहाँ फूड रैपिंग वाले पॉलिथीन का इस्तेमाल किया है। यहाँ पे दोनों कटोरी को मैं इस तरीके से रैप कर लेती हूँ। और रही बात साइज का, तो आप साइज अपनी मर्जी से छोटा बड़ा बना सकते हैं। ये ऑयल वाला दिया है तो थोड़ा बड़ा भी रहेगा तो कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पर मैंने मोल्डेड क्ले को तैयार कर लिया है। आप लोग जानते हैं किस तरीके से इसे तैयार करना है। उसके बाद मैं इस तरीके से इस पर फिक्स कर देती हूँ। दोनों कटोरी पे मैं शेप बनाने वाली हूँ। तो सबसे पहले मैं इस पे बहुत ज़्यादा मैं मोटा नहीं रखने वाली हूँ, इस तरीके से काफ़ी पतला ही रखूँगी और उसके बाद इस तरीके से उसे काफ़ी ज़्यादा स्मूथ कर देती हूँ। ये काफ़ी सुंदर स्मूथ हो गया है, बिल्कुल भी इस पर हाथ का प्रिंट नहीं दिखाई दे रहा है। अक्सर मोल्डेड क्ले में ये प्रॉब्लम ज़्यादातर आती है। तो यहाँ पे दूसरे कांच में भी इस तरीके से मैं फिट कर देती हूँ। इसमें पूरे पे कवर नहीं करना है, इसमें हाफ ही रखना है। और यहाँ पर मेरे द्वारा बनाया हुआ ही ये मोल्ड है जो कि एयर ड्राई क्ले से मैंने बनाया था। तो यहाँ पे ये यूजलेस ही पड़ा हुआ है, लेकिन इसमें कुछ ऐसे टेक्सचर हैं जो काफ़ी खूबसूरत हैं। वैसे तो मैं इसे फेंकने वाली थी, लेकिन मैंने सोचा फेंकते फेंकते भी इसे काम में ले लिया जाए। तो कुछ इस तरीके से देख सकते हैं कितना सुंदर इसमें से पैटर्न निकल कर आ रहा है। तो कुछ इस तरीके से मैंने दोनों पार्ट को यूज़ किया और इस तरीके से इस पे मैंने डिज़ाइन क्रिएट कर दिया है। आप लोग देख सकते हैं काफ़ी झटपट से ये हो जा रहा है बिना किसी मेहनत का। तो यहाँ पे ये दोनों पीस तैयार हो चुके हैं और अभी मैं इसको ड्राई होने के लिए छोड़ देती हूँ। तो पूरी रात मैंने इसे ऐसे ही छोड़ दिया है और नेक्स्ट डे मैंने इसे निकाला। थोड़ी सी दिक्कत हुई लेकिन ये आसानी से निकल गया क्योंकि मैंने इसके अंदर इस तरीके की पतली पॉलीथीन डाल के रखी थी। गलती से भी आप लोग विदाउट पॉलीथीन का मत तैयार करिएगा, वरना वो कभी भी नहीं निकलेगा, उसे तोड़ना ही पड़ेगा। नीचे से काफ़ी ज़्यादा गोल था इसलिए मैंने नीचे भी थोड़ा सा क्ले लगाकर इसे स्थिर कर दिया है। और बीच में कुछ इस तरीके से हमें क्ले लगाना है और इसे फिक्स कर देना है। और ये दोनों पार्ट बेहतरीन तरीके से यहाँ पे चिपक चुके हैं। इसे काफ़ी अच्छे से यहाँ चिकना कर लेंगे ताकि ये मालूम ना चले। ज़्यादा गौर करेंगे तो ही मालूम चलेगा, पूरा कंप्लीट होने पे बिल्कुल मालूम नहीं चलने वाला है। तो वहाँ पे भी हम कुछ टेक्सचर देने वाले हैं। तो सबसे पहले ऊपर का भी इस तरीके से उसको कंप्लीट कर दे ताकि अधूरा ना लगे। नीचे की साइड में भी हल्का सा इस तरीके से लगा देते हैं। तो यहाँ पे लगभग कंप्लीट हो चुका है। थोड़े बहुत मैं टेक्सचर उस पर देने वाली हूँ। तो सबसे पहले इसका जो क्ले ड्राई हो रहा है फटाफट से इसका जो बाकी का पार्ट है उसे भी तैयार कर लेती हूँ।
ये मटके दिए का स्पेशल बनाने में इसी पार्ट का हाथ है। तो कुछ इस तरीके से इसे तैयार करना है। आप लोग देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा आसान है। इस तरीके से होल होना चाहिए, ज़्यादा चौड़ा नहीं होना चाहिए। उसके बाद मेरे पास जो थोड़े बहुत क्ले बचे हुए थे, इससे पहले कि ड्राई हो जाए मैं यहाँ पे इस मोल्ड का ही यूज़ करके इस तरीके से फ्लावर तैयार कर लेती हूँ, ताकि ये और भी किसी क्राफ्ट में काम आ जाएंगे। देख सकते हैं मैंने कितना सारा फ्लावर तैयार करके रखा है।
उसके
बाद मैंने बताया था कि मैं इस तरीके से कुछ डिज़ाइन डालने वाली हूँ ताकि इसमें मिक्सअप हो जाए, मालूम भी ना चले कि बीच में जॉइंट है। तो कुछ इस तरीके से मैंने डिज़ाइन बना दिया है और ये ड्राई भी हो चुका है। उसके बाद मैंने इस पर अच्छे से कलर कर दिया है। आप लोग देख सकते हैं ये सारे पर्ल वाले कलर हैं, इसकी वजह से इतना ज़्यादा शाइनिंग है। तो पहले मैंने पर्ल रेड किया था और उसके ऊपर इसमें हल्का सा गोल्डन इस तरीके से मैंने स्प्रेड किया है, उसकी वजह से सारे डिज़ाइन हाईलाइट हो गए हैं। उसके बाद ये बत्ती डालेंगे और इसके अंदर अच्छे से तेल भर देंगे और ये पूरी रात जलने वाला है। तो यहाँ पे ये दिया बनकर तैयार हो चुका है। चलिए इसको ट्राई भी कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैं कोकोनट ऑयल का इस्तेमाल कर रही हूँ। ये कोकोनट ऑयल मैंने घर पर तैयार किया है। इसे कैसे तैयार करना है इसकी वीडियो मेरे चैनल पे है, जाकर देख सकते हैं। तो अब आप लोग देखेंगे इसका फाइनल लुक। तो यहाँ पर ये बिल्कुल इस तरीके से दिखने वाला है। इसे दिवाली के दिन हम पूरी रात बालकनी या बेडरूम में जलाकर छोड़ सकते हैं। तो चलिए अब दूसरे DIY की तरफ चलते हैं। तो यहाँ पर मैंने कुछ रेडीमेड दिए का यूज़ किया है और ये दिए दिवाली से काफ़ी टाइम पहले मैंने ख़रीदा था और आप लोग भी कोशिश करें कि दिवाली से पहले ही ख़रीदें, क्योंकि काफ़ी कम कॉस्ट में ये दिवाली से पहले मिल जाता है। जैसे जैसे दिवाली पास आती है इसका कॉस्ट बढ़ने लगता है। मैंने एक से डेढ़ रुपये में ये दिए ख़रीदे हैं और कुछ इस तरीके से मैंने बाइंडिंग वायर का यूज़ किया है। इसकी मजबूती में कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना, इसके लिए मैंने यहाँ पे क्राफ्ट वायर का यूज़ किया है। कुछ इस तरीके से ये वायर बिल्कुल भी दिखाई नहीं देने वाला है, इसे कवर कर देंगे। तो उसके बाद मैंने यहाँ पे एमसील का यूज़ किया है। एमसील काफ़ी अच्छे से इसे पकड़ लेता है, दोनों को मिक्स कर लेते हैं और उसके बाद यहाँ पे इस तरीके से कुछ दियों को हमें चिपकाना है। तो सबसे पहले बेस में लगाकर छोटी सी जो मटकी है उसे चिपका लेते हैं। कुछ इस तरीके से हम इसे चिपका लेंगे और साइड से जो वायर है उसे भी हम कवर करेंगे इस एमसील से ही। तो अगर आपको ये पंचमुखी दिया हैंगिंग नहीं बनाना है तो साइड में इस तरीके से वायर की ज़रूरत नहीं पड़ने वाली है, सिर्फ दिया नीचे चिपका के आप यूज़ कर सकते हैं। लेकिन मैं यहाँ पे हैंगिंग बना रही हूँ इसलिए मैं ये वायर लगा रही हूँ ताकि एक अच्छी मजबूती मिले। तो यहाँ पे पांचों दियों को हम चिपका देते हैं।
पांचों दिए को चिपकाने के बाद मैंने उसे ओवरनाइट ऐसे ही छोड़ दिया था और नेक्स्ट डे अब मैं यहाँ पे इस पे मोल्डेड क्ले से काम करने वाली हूँ। काफ़ी अच्छी मजबूती मिल चुकी है, ये चिपक चुका है। मोल्डेड क्ले भी वैसे एपॉक्सी क्ले ही है, लेकिन एमसील पे ज़्यादा मुझे ट्रस्ट था तो इसलिए मैंने उसे नीचे एक में वही लगाया है। आप चाहें तो मोल्डेड से भी इन दियों को चिपका सकते हैं। तो यहाँ पे मैं थोड़े बहुत एल्युमिनियम फॉइल का यूज़ कर रही हूँ ताकि मेरा मोल्डेड क्ले थोड़ा कम लगे और वज़न भी इससे काफ़ी कम हो जाएगा अगर हम एल्युमिनियम फॉइल लगाते हैं तो। थर्माकोल है तो उसकी जगह थर्माकोल भी लगा सकते हैं। उसके बाद मैं यहाँ पे थोड़े से क्राफ्ट वायर का यूज़ कर रही हूँ क्योंकि सेम हमें नीचे से लेके ऊपर तक वायर का मजबूती देना है ताकि ये हम हैंग भी करें तो किसी तरीके से गिरे ना। तो यहाँ पे इस तरीके से हम वायर लगाने के बाद उसे कवर भी करते जाएंगे और इस तरीके से ऊपर से एक छोटा सा हमने होल छोड़ दिया है, वहीं से हम इसे लटकाएंगे। तो मटके के ऊपर हमने नारियल का शेप दे दिया है और यहाँ पर हम आम के पत्ते का शेप दे रहे हैं। कुछ इस तरीके से पतला पतला हम बना बना कर चिपकाते जाएंगे। थोड़ा आप लोगों को कैमरा जूम करके भी दिखा देती हूँ कि मैं किस तरीके से इन पत्तों को तैयार कर रही हूँ। तो कुछ इस तरीके से मैंने सारे पत्तों को तैयार किया है और यहाँ पे इस तरीके से चिपकाती जाऊंगी। वैसे तो चार पांच वीक काफ़ी है, लेकिन मैंने यहाँ पे कई सारे पत्ते चिपका दिए हैं। तो अभी ये काफ़ी ज़्यादा बेकार दिख रहा है, कहीं ब्लैक, कहीं वाइट, कहीं दिए का कलर। तो चलिए यहाँ पर जो थोड़े बहुत क्ले बचे हुए हैं, जो कि मैं अक्सर आप लोगों को बताती हूँ कि जो क्ले बच जाते हैं मैं इस तरीके का फ्लावर बना देती हूँ। कुछ फ्लावर पहले से पड़े हुए थे, कुछ क्ले अभी है बचा हुआ, उसको ही इस तरीके से फ्लावर बनाकर चिपका देती हूँ ताकि यूज हो जाए। और इस तरीके से नारियल पर मैं थोड़ा सा नारियल वाला टेक्सचर दे देती हूँ। तो यहाँ पे थोड़ी वीडियो को स्पीड बढ़ा देती हूँ और यहाँ पे ऊपर का नारियल पर टेक्सचर काफ़ी अच्छे तरीके से मैंने दे दिया है। उसके बाद में हम यहाँ पर जल्दी से कलर कर लेते हैं। यहाँ पे वाइट कलर मैंने पूरे पे कर दिया है सबसे पहले। उसके बाद मटकी को हम रेड कलर में करेंगे। तो फटाफट से मटकी भी मैंने यहाँ पे कर लिया है। पत्तों पे फटाफट से ग्रीन कलर कर देते हैं। तो यहाँ पे मैं ज़्यादा लॉन्ग नहीं दिखा रही हूँ, जो कि आप लोग देख सकते हैं। सिर्फ कलर करना है तो वीडियो बड़ा करने से मतलब नहीं है। तो यहाँ पर मैं नीचे पे मेटालिक कलर कर दिया है नीचे के दियों पे। उसके बाद अभी फ्लावर और नारियल बचा है, उसके ऊपर नारियल वाले कलर को कर देते हैं इस तरीके से। यहाँ पे सारे कलर मैंने पर्ल वाले कलर किए हैं, जिसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा शाइनिंग है। तो यहाँ पे सभी को मैंने कलर कर लिया है और आप लोग देख सकते हैं जो येलो कलर है वो पर्ल कलर नहीं है, नॉर्मल सा एक्रेलिक कलर है। और अभी हम ऊपर में इस तरीके से हैंग करेंगे। तो यहाँ पर भी मैंने वायर का ही यूज़ किया है और कुछ इसमें ऊपर मोतियाँ लगा देंगे ताकि इसकी खूबसूरती और बढ़ जाए। तो यहाँ पे थोड़ी बहुत मेरे पास मोतियाँ पड़ी हुई थी तो कुछ इस तरीके से मैंने लगा दिया है। अब चाहे तो मोल्डेड का ही मोती तैयार करके लगा सकते हैं।
तो यहाँ पे इसका फाइनल लुक कुछ इस तरीके से दिखेगा, आप लोग देख सकते हैं। और वैसे तो मैं इसे दिवाली पर जलाने वाली हूँ, लेकिन आप लोग को टी लाइट डालकर मैं दिखा देती हूँ कि इसका लुक लगभग कैसा दिखेगा। तो यहाँ पे मैंने सारे टी लाइट को इस तरीके से लगा दिया है और आप लोग देख सकते हैं कितना ये भव्य खूबसूरत दिख रहा है। मुझे तो काफ़ी अच्छा लग रहा है, आप लोगों को कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो आज का ये दोनों DIY आप लोग को कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नया लेकर, तब तक के लिए bye bye, thanks for watching.